Hello friend, welcome to my YouTube channel MADHJY CSE में। फ्रेंड्स, आज हम उन विषयों पे चर्चा करेंगे जहां पे प्रतियोगी परीक्षाओं में अत्यधिक क्वेश्चन की संभावना बनी रहती है। आज हमारा टॉपिक है Ramsar convention तथा उनसे जुड़ी महत्वपूर्ण शब्दें। जैसे हम आज के चैप्टर में या आज के विषय पे चर्चा करेंगे कि आर्द्र भूमि या wetlands क्या हैं, Ramsar साइट क्या होते हैं, Ramsar convention क्या है, जैसे Ramsar साइट क्यों महत्वपूर्ण है, list of Ramsar site in India कितने हैं उसको हम चर्चा करेंगे। एंड द लास्ट में जो है हम हमारी टॉपिक है तो मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड क्या होते हैं, इस विषय पे हम आज चर्चा करेंगे। तो आइए लेट्स स्टार्ट। आर्द्रभूमि या wetlands क्या है? तो आर्द्रभूमि एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे ज़मीन पानी से ढकी होती है। तालाब, झील, नदी का डेल्टा, समुद्र का किनारा, जो निचले इलाके बाढ़ से आच्छादित रहते हैं उन जगहों को wetlands कहते हैं। ऐसे जगह जहाँ दलदली गीली मिट्टी पाई जाती है वो है वो भी क्या होते हैं, वेटलैंड के श्रेणी में आते हैं। आइए इस फिगर के माध्यम से हम समझते हैं कि wetlands क्या करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, ये कोस्टल एरिया है, ये क्या होगा, ये दलदली एरिया होगा, दलदली एरिया होगा। तो ये क्या है, एक wetlands को करते हैं। इसके अर्थात एक गांव में जो तालाब होता है वो वो भी क्या होता है, एक wetlands के श्रेणी में आता है। तथा जो समुद्र के जो तटीय एरिया है, कोस्टल एरिया है, जहाँ पे जो है निचला जो है। तो फ्रेंड्स आप देखेंगे कि Ramsar साइट किसे कहा जाता है। जब कोई wetlands क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय महत्व का हो जाता है, अर्थात उसको अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे देखा जाता है किसकी महत्व हो, महत्व है, तो उसे क्या कहते हैं, उसको Ramsar साइट में इंक्लूड कर लेते हैं। अब भारत का भौतिक स्वरूप काफ़ी विस्तृत है, आपको पता है। इसके एक ओर जो है नदियाँ, झरने तथा एक ओर जो है रेगिस्तान, दलदली भूमि वाले wetlands पाए जाते हैं। अर्थात जैसे गुजरात में क्या है, नल सरोवर वन में दलदली है, रेगिस्तान है, राजस्थान में रेगिस्तान है। और इसके बाद अगर देखेंगे तो पूर्वी क्षेत्र में जो है दलदली एरिया भी पाए जाते हैं, जैसे सुंदरवन, ये क्या है, ये भी wetlands के रूप में आते हैं। तो इन्हें Ramsar साइट कन्वेंशन के तहत जो है रखा गया है। अब Ramsar साइट क्या होती हैं इसके विषय में हम जानते हैं। Ramsar साइट दुनिया की बायोडाइवर्सिटी के संरक्षण के उद्देश्य से बनाया गया है। एक सबसे पुराना अंतर्राष्ट्रीय समझौता है जिसका उद्देश्य दुनिया में महत्वपूर्ण wetlands की सुरक्षा करना है। इसकी स्थापना कब हुई थी? टू दो फरवरी दो फरवरी उन्नीस सौ बहत्तर को इसको क्या हुआ था, स्टेबलाइज किया गया था। और वो स्टेबलाइज कहाँ किया गया था?
ईरान के Ramsar में, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, Ramsar convention कहा जाता है। तो ईरान के Ramsar में क्या हुआ था, इसको स्टेबलाइज किया गया था। Ramsar कैस्पियन सी के दक्षिण किनारे पर स्थित एक शहर है। 2012 में उपयोग के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। अब कन्वेंशन का मिशन, कन्वेंशन का मिशन क्या है? दुनिया में स्थानीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के माध्यम से सभी आर्द्र भूमियों का संरक्षण, उचित उपयोग करना है। जब किसी wetlands को Ramsar साइट घोषित किया कर दिया जाता है तो उसे बहुत ही कड़े दिशा निर्देशों के तहत संरक्षित किया जाता है। तो क्या किया जाता है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, जैसे कि जो जो हमारे स्थानीय स्थानीय स्तर के जो wetlands हैं, जैसे हमारे बहुत बड़े तालाब हो गए, तो उनका, उनके महत्व के अनुसार जो है उनको संरक्षण प्रदान करके उनको क्या किया जाता है, संरक्षित किया जाता है, ताकि जो है हमारे जो है वो क्या है, नवीकरणीय ऊर्जा में या नवीकरणीय संसाधन में वो शामिल हो सकें। आइए हम समझते हैं कि ये wetlands हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है। तो जैसा हम, जैसा कि ये इसके लिए संरक्षण के इतने सारे प्रयास किए जा रहे हैं, तो ये हमारे लिए अति महत्वपूर्ण होगा। तो आइए जानते हैं कि wetlands क्यों महत्वपूर्ण है। ये प्राकृतिक संसाधनों और क्रियाओं का महत्वपूर्ण स्रोत है। आप जैसा जानते हैं कि कुछ wetlands के नाम जैसे सुंदरवन डेल्टा, यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे बहुत सारी ऐसी जो है प्राकृतिक संसाधन पाए जाते हैं, अर्थात जैसे पारिस्थितिकी तंत्र को संतुलित करने वाले पेड़ पौधे, जीव जंतु, ऐसे दलदली स्थानों पे क्या होते हैं कि खाद्य खाद्य जो श्रृंखला है वो काफ़ी जो है विकसित करता है। तो हम देखेंगे कि वहाँ पे भोजन, भूजल रिचार्जिंग स्टोर, जल शोधन क्षमता, बाढ़ से बचाव, भूमि कटाव नियंत्रण तथा जलवायु नियंत्रण आदि जैसे जो है महत्वपूर्ण स्रोत वहाँ पे विद्यमान रहते हैं। यहाँ पे क्या होता है, मीठे पानी पानी की क्या होती है आपूर्ति भी हमें आर्द्र भूमियों से होती है, जिसे जो क्या होता है भूजल को सोखने व पुनर्भरण में मदद करते हैं। अर्थात वाटर रिचार्जिंग में इनकी क्या होता है, इनका महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो आइए हम समझते हैं कि ये किस प्रकार जो है महत्वपूर्ण है एक फिगर के माध्यम से। तो दोस्त ये देख रहे हैं आप फिगर है, यहाँ पे क्या है, एक wetlands है, ये दलदली एरिया है। क्या है ये, एक ये क्या है, दलदली एरिया है, जहाँ पे क्या है कि हमारी क्या होता है कि यहाँ पे जो पानी होता है आके जो है क्या होता है, स्टोर होता है। तो यहाँ पे जो है स्टोर होने के बावजूद इसमें जो अशुद्धियाँ होती हैं वो बैठ जाती हैं। अशुद्धियाँ बैठने के बाद यहाँ कुछ पौष्टिक क्या होते हैं, एलिमेंट्स भी होते हैं, जो हम जो क्या करते हैं यहाँ पे दलदली एरिया में जो कुछ पौधे होते हैं उनको को क्या करते हैं, ग्रो करने में महत्व क्या योगदान देते हैं, जिससे यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी अधिक जो है सघन देखी जाती है। तथा ये जो है एक जो है पक्षियों के आवास के लिए ये महत्वपूर्ण होते हैं। ये प्रोवाइड्स करते हैं एक critical condition wild life habits के लिए। और ये क्या करते हैं, जब यहाँ पे जो है अशुद्धियाँ बैठ जाती हैं तो आगे चल के हमें क्या होते हैं, ये फ्रेश वाटर क्या होता है, फ्रेश वाटर मिलता है।
आइए हम एक और चित्र के माध्यम से समझते हैं कि ये किस प्रकार जो है हमें हमारे जो है वाटर को, हमारे भू भू रिचार्जिंग रिचार्जिंग के को मदद करता है, वाटर रिचार्ज को। तो देखते हैं हम कोस्टल एरिया में क्या होता है। यहाँ पे जो है ये क्या होता है, यहाँ पे बहुत सारे मार्स होते हैं जिससे ये जो है जलीय पौधे को ग्रो करने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। यहाँ पे जो है मिट्टी जो है संस्तर होती है, जिससे जो क्या होता है, ये पानी धीरे धीरे क्या होता है, धीरे धीरे जो है शोधन शोधन के तहत ये जो है वाटर को, ग्राउंड वाटर को क्या करता है, रिचार्ज करता है, रिचार्ज करता है। इसके तटीय एरिया पे बहुत सारे मैंग्रोव वन पाए जाते हैं, जैसे हमारे सुंदरवन डेल्टा क्या है, Ramsar साइट में कन्वेंशन में क्या है, इंक्लूड किया गया है। तो वहाँ पे क्या होता है कि वहाँ पे बहुत सारे मैंग्रोव वन आपने देखा होगा, ठीक है। तो आइए हम ये समझ, आगे ये समझ चुके हैं। आगे हम समझते हैं कि wetlands प्रवासी पक्षियों के लिए क्या होते हैं, एक बसेरे के रूप में उपयुक्त होते हैं। जब उत्तर में ठंड बढ़ती है तो वहाँ खाना पानी की कमी हो जाती है, उस वक्त हम वहाँ से सारे पक्षी दक्षिण की ओर माइग्रेट करते हैं, ठीक है। कई पक्षी कई हज़ारों किलोमीटर का सफ़र तय करते हैं और दक्षिण में स्थित wetlands में कई महीनों तक रहते हैं, प्रजनन भी करते हैं, जो ये एक अति महत्वपूर्ण जो है योगदान देता है wetlands जो है पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने में। Wetlands का संरक्षण नहीं किया जाए तो इस इन प्रजातियों का जीवन संकट उत्पन्न हो जाता है। तो इसमें क्या है कि आप जानते हैं कि जो है प्रजातियों का संकट के संकट ऐसा उत्पन्न हो रहा है, इसके लिए कई संस्थाएँ जो हैं कार्य कर रही हैं। तो इसको न होने के लिए क्या करते हैं, wetlands को हम लोग क्या किया जाए, पहले संरक्षित किया जाए ताकि हमें वहाँ पे जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो संरक्षित हो सके, जिससे हमारा जो है पृथ्वी का संतुलन बना रह सके। तो आगे हम देखते हैं कि Ramsar साइट सबसे लार्जेस्ट, स्मॉलेस्ट और जो है सब भारत में जो है लार्जेस्ट स्मॉलेस्ट को Ramsar साइट को हम देखते हैं। तो आज सारे विश्व में लगभग कितने हैं Ramsar साइट है, लगभग तेईस सौ Ramsar sites हैं, जो सारी धरती के लगभग बीस लाख वर्ग किलोमीटर से ज़्यादा में फैली हुई हैं। दुनिया की पहली जो Ramsar साइट है वो कोबार्ग प्रायद्वीप थी, अर्थात ऑस्ट्रेलिया में है। इसको 1974 में अर्थात Ramsar साइट के कन्वेंशन के दो साल पहले बाद ही जो है इसको घोषित कर दिया गया था। आज दुनिया के सबसे अधिक Ramsar convention के तहत जो है Ramsar साइट को जो है यूनाइटेड किंगडम के पास है, जो एक वन एक सौ पचहत्तर है। कितना है? एक सौ पचहत्तर है। और मैक्सिको में कितना है? वन फोर्टी टू है। दुनिया की सबसे बड़ी Ramsar साइट जो कितने हैं, साठ हज़ार वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत आती थी, वो डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो अर्थात अफ्रीका के कॉन्टिनेंट में क्या के बिलोंग करती है, जो निग्री, टिम्बा, मेडिडोम, कनाडा, क्वीन को क्या है ये गल्फ को मिलाती है।
तो भारत की सबसे सबसे बड़ी Ramsar साइट क्या कौन है? चिल्का झील है। तो चिल्का झील क्या है? भारत की सबसे रामसर बड़ी Ramsar साइट है। तो इसको एक नज़र में हम देखते हैं, इसका क्षेत्रफल क्या है, कितना है, ग्यारह एक लाख सोलह हज़ार पाँच सौ है। तो आइए हम इसको मैप के ज़रिए थोड़ा सा देखते हैं। ये है बे ऑफ बंगाल, ये रहा चिल्का झील, जो क्या है एक wetlands इसको घोषित किया गया है। तो ये जो है भारत की सबसे बड़ी क्या है, Ramsar sites हैं। केवलादेव नेशनल पार्क राजस्थान और चिल्का झील उड़ीसा में भारत की पहली Ramsar साइट थी। तो पहली Ramsar साइट कौन थी? केवलादेव नेशनल पार्क जो राजस्थान में सिचुएटेड है, और चिल्का झील जो उड़ीसा में है, जो हमारी सबसे बड़ी भारत की जो सबसे बड़ी Ramsar साइट है वो क्या है, पहले सबसे पहली जो है Ramsar साइट थी। Ramsar साइट में भारत कब शामिल हुआ था? Ramsar साइट में भारत जो है एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी में शामिल हुआ था। इसके पश्चात समय समय पर सर्वे के माध्यम से भारत सरकार नए महत्वपूर्ण wetlands को चिन्हित करती है। वर्तमान में भारत में बयालीस Ramsar sites हैं। भारत दक्षिण भारत दक्षिण एशिया का सब जो है सबसे बड़ा जो है Ramsar साइट वाला देश है। भारत में कई wetlands ऐसे हैं जो किसी national park, wild life wild life sanctuary को क्या करते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में बिलोंग करते हैं। तो आइए हम समझते हैं कि हमारे जो है इंडिया में कितने जो है साइट्स हैं, कौन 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 से साइट्स हैं, इसको हम लोग एक नज़र में देख लेते हैं। कोल्लेरू झील जो आंध्र प्रदेश में है, दीपोरो बील झील जो असम में है, नाल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य जो गुजरात में है, ये एक दलदली wetlands हैं। यहाँ पे जो है दल क्या है, सबसे ज़्यादा क्या पाए जाते हैं, गधे। सबसे ज़्यादा क्या पाए जाते हैं, यहाँ पे गधे पाए जाते हैं। चेदर wetlands हिमाचल प्रदेश में है। पोंग डैम झील कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में। रेणुका wetlands क्या है, हिमाचल प्रदेश में है। होकेरा wetlands जम्मू कश्मीर में। सुनसरी मान मानसर झील जम्मू कश्मीर में, जो मानसरोवर झील मानसरोवर झील झील है जम्मू कश्मीर में, वो यही है। सोमेरी झील जो है जम्मू कश्मीर में। वुलर झील जम्मू कश्मीर में, इस वुलर झील को भी क्या किया गया है, wetlands में साइट वेटलैंड साइट में शामिल किया गया। अष्टमुड़ी wetlands wetlands जो है केरल में है, ठीक है। समस्त कोटा झील ये भी केरल में है। वेबनाड केरल में है। वेबनाड झील जानते हैं आप क्या है, एक ये गोखुर झील है जो क्या है केरल में स्थित है। भोज wetlands ठीक है मध्य प्रदेश में है। नंदूरू महदेश्वर महाराष्ट्र में है। लोकटक झील जिसे हम मणिपुर में है, जिसे क्या कहते हैं, एक तैरता हुआ झील कहते हैं। यहाँ पे मणिपुर में क्या है, संघाई हिरन जो है पाए जाते हैं, जो क्या करते हैं, एक डांस क्या करते हैं, यहाँ पे डांस करते हुए प्रतीत होते हैं। भीतरकनिका मैंग्रोव यहाँ क्या है, उड़ीसा में है। भीतरकनिका में क्या होता है कि ये उड़ीसा में है, जहाँ पे जो है मगरमच्छ क्या है सबसे अधिक पाए जाते हैं। चिल्का झील उड़ीसा में है। हरिके झील, हरिके बैराज पे जो क्या है ये एक मैड मैन मेड क्या है झील है, क्योंकि मैं देखिए मैन मेड झील कैसे हो गया, क्योंकि ये जो है ब्यास नदी, ब्यास नदी और रावी नदी पे जहाँ मिलती है, यहाँ पे क्या निकाला गया है, एक इंदिरा नहर निकाली गई है, जो राजस्थान की क्या होती है एक बड़ी सिंचाई का माध्यम है। इंदिरा नहर यहाँ पे जो है, यहाँ पे पानी को रोका गया है, जिसके पी-, जिसकी जो है पीछे जो क्या होता है कि यहाँ पे पानी इकट्ठा हो जाते हैं। यहाँ पे पानी इकट्ठा होने के बाद एक बड़े एरिया में क्या हुआ, पानी इकट्ठा होने के बाद तो पहले ये क्या था, पहले यहाँ भूमि थी, उसके ऊपर पानी इकट्ठा हो गया, तो यहाँ पे क्या है पानी और भूमि का जो है मिलाप है, तो यहाँ पे भूमि और जल का सतही है, तो इसके क्या है ये एक मैनमेड क्या है, अ, wetlands हैं। तो एक कांजली wetlands जो पंजाब में है, रोपड़ wetlands जो पंजाब में है, काशीपुर मियाँ सामुदायिक रिजर्व पंजाब में है, नांगल वन्यजीव अभ्यारण्य पंजाब में है, ब्यास संरक्षण रिजर्व पंजाब में है, ब्यास नदी के किनारे है ये क्या है ये जो पंजाब में है। सांभर झील, सांभर झील, सांभर जो है, सांभर झील जो है क्या है ये भारत की जो है सबसे खारे पानी की झील है, तो ये क्या है ये भी एक wetlands है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो राजस्थान में है, ये क्या है ये भी wetlands है। पॉइंट कैलिमिरी वन्यजीव पक्षी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है। रुद्रसागर झील त्रिपुरा में है। ऊपरी नंद गंगा नदी वज्रघाट नरौरा खिंचा उत्तर प्रदेश, ये भी क्या है। समन पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश, समरसपुर पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश, सैंडी पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश, सरसराई नावर झील उत्तर प्रदेश में है। ये सारे जो हैं ये क्या है अगर हम देखेंगे ये wetlands कुछ क्या है अभी जो है नए में wetlands में शामिल किया गया है। नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश, पार्वती ये भी क्या है नए wetlands में शामिल किया गया है। कलकत्ता wetlands पश्चिम बंगाल में है, सुंदर वेटलैंड पश्चिम बंगाल में, लोनार झील पश्चिम बंगाल में। ये क्या है लोनार झील किससे मेड मेड था, ये क्या है ये कहा जाता है कि ये उल्का पिंड से बना हुआ है। सोर सरोवर या कीथम झील आगरा में है, आसन बैराज उत्तराखंड में है, कंवरताल या काबरताल बिहार में है, सोकार झील जो है बहत्तरवां लेह में स्थापित किया गया है, सॉरी बयालीसवां Ramsar साइट जो है इंडिया में सोकार लेह है। जो अभी जो है नए जो है पांच Ramsar साइट कौन से थे, लोनार झील महाराष्ट्र में, अभी हाल ही में लोनार झील जो है चर्चा में रहा, इसको बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लोनार झील में हाल ही में देखा गया कि उसकी पानी जो है कैसा हो गया था, पिंक हो गया था, पिंक हो गया था, उसका पानी कैसा हो गया था, पिंक हो गया था, इसलिए ये चर्चा में है, तो इसको ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है हमारे आगामी परीक्षाओं के लिए। सूर सरोवर कथित झील जो आगरा में, ये भी नया है। आसन बैजार बैराज जो उत्तराखंड में, ये भी। कावर या काबरताल जो है बिहार में है। ताल क्या होता है, महत्वपूर्ण एक बहुत बड़े तालाब का एरिया होता है जहाँ पे बहुत सारे जैसे पेड़ पौधे ऐसे ये सब रहते हैं। वो क्या होता है, वो भी एक wetlands के रूप में होता है। आजकल उसे भी क्या है, गवर्नमेंट जो है संरक्षित करने लगी है, तो वो भी जो है क्या एक wetlands के रूप में रहते हैं। अब सोकार झील जो भारत का नवीनतम जो है, जो इस, इस बार शामिल किया गया है, भारत का नवीनतम सोकार लेह में है ये, इसको इम्पोर्टेंट है, इसको क्या है, इसको देखना है, ठीक। मैप के द्वारा जो है एक बार देख लेते हैं वेट-, wetlands को, ठीक है। ये रहा उलर लेक जम्मू कश्मीर में, होकर wetland जम्मू कश्मीर में, यहाँ सुरसरी मानसर लेक जम्मू कश्मीर में। ये तसमारी जो है ले-, लेक क्या है, ये क्या है, अब पहले क्या था लद्दाख में था, ठीक है, अब जम्मू कश्मीर में है, ठीक। आ, पोंग डैम लेक जो है, ये सब लेक क्या है, कोलेरी लेक, पॉइंट क्लाइमेट, ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी लेक, ये क्या है तमिलनाडु में है। तो ऐसी जो है हमें ये क्या, क्या इंपॉर्टेंट देखना है कि ऐसे जो है राज्य हैं जहाँ पे wetlands नहीं है। जैसे ये कौन सा राज्य है, यहाँ पे wetlands है, एक लोनार झील अभी हाल ही में हुआ था, लोनार झील को क्या हुआ था, क्या कि wetlands के रूप में घोषित किया गया था। आप देखेंगे ये, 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 ये कर्नाटका, ठीक। अब क्या है, आंध्र प्रदेश में भी है, तमिलनाडु में भी है। अब क्या है यहाँ पे झारखंड में, झारखंड में, झारखंड में एक भी wetlands नहीं है, ठीक। अब आप देखेंगे यहाँ पे क्या है, उत्तर प्रदेश में भी हो गए हैं, सिक्किम में एक, सिक्किम में भी एक wetlands नहीं है, ठीक। अब देखेंगे बिहार में भी wetlands हो गए हैं। तो क्या है, ये सारे wetlands जो हैं, अरुणाचल प्रदेश में भी एक wetlands नहीं है, ठीक। ये सारे wetlands क्या है, त्रिपुरा में भी wetlands हैं। तो ये सब हम देखना है कि ये wetlands कहाँ है कहाँ नहीं है। तो हमने देखा कि आ, ये सब Ramsar sites क्या होते हैं, फिर wetlands क्या होते हैं, wetlands के महत्व क्या हैं, Ramsar क्या था, Ramsar में भारत कब शामिल हुआ, तथा सबसे भारत, भारत की सबसे बड़ी जो है wetlands को हमने देखा, तथा अभी नवीनतम wetlands को देखा, दुनिया की सबसे बड़ी wetlands को देखा। तो अब आगे हम चर्चा, अभी हमने संक्षिप्त में देखा, आगे हम चर्चा करेंगे अपने अगले एपिसोड में भारत के जो है सारे wetlands को एक विस्तृत अध्ययन करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching my video. If you, if you like this video and I like, share, subscribe. Thank you.